हेलो एवरिवान आज आमचे इंडिया बनाएगी चीजी सिराचा एक टो सैंडविच हम शुरू करते हैं हाफ प्राइ से एक बाउल में एक अंडा फोड लेंगे अब एक नॉन स्टिक पैन लेंगे और उसमें एक टेबल स्पून ओफ तेल डाल देंगे और इस तेल को हम चारो तरफ फैला देंगे अब इसमें ये अंडा हमें डाल देना है हमें ग्यास को मीडियम फ्लेम पर ही रखना है इसमें अभी स्वादनुसा नमक डाल देंगे एक पिंच काले मिच डाल देंगे करीब 30 सेकंड बाद हम इस अंडे को पलट देंगे अब हम ग्यास एकदम लो फ्लेम पर करतेंगे जब तक ये अंडा सिक रहा है हम हमारे टोस्ट रेडी कर लेते हैं एक बाउन में हम 3 टेबल स्पून ओफ मेयोनीज लेंगे और उसमें 3 टेबल स्पून ओफ सिराचा सॉस दाल देंगे और उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी हम चार टोस्टेट रेड लेंगे चार उपर बटर लगा देंगे तब हम चीज क्रीम लेंगे और उसे दो स्लाइसे पर लगा देंगे अभी हमने जो सिराचा मेयो सॉस बनाया था उसे हम बाकी की दो स्लाइसे पर लगा देंगे चलिए अब हमारा हाफ फ्राइ चेक कर लेते हैं अगर यह गोल्डन ब्राउन हो गया है तो इसको पलर देंगे और दूसरी तरफ से भी गोल्डन ब्राउन होने तक सेख लेंगे अब यह हाफ फ्राइड टोस्टेड ब्रेड पर लगाने के लिए बिलकुल रेडी है अब हम बनाएंगे मसालो अमलेट अब हम बनाएंगे मसालो अमलेट के लिए हम लेंगे दो अंडे इसमें हम डालेंगे डेड़ चमच कटा हुआ कांदा हरी मिर्च स्वाधन सार दो बड़ी चमच कटा हुआ टमाटर रेक बड़ी चमच कटा हुआ हरा धनिया नमक स्वाधन सार एक चुटकी काली मिर्च वन फो टी स्पून लाल मिर्ची का पाउडर अब अब एक काटी की मदद से हम इसे अच्छे से फेट लेंगे एक नॉन स्टिक पैन लेंगे और उसमें हाफ टेबल स्पून ओफ तेल डाल देंगे एक टेबल स्पून के करीब बटर डाल देंगे अब इसे पैन में चारो तरह फैला देंगे अब हम इसमें वह फेट वह अंड़ा डाल देंगे अब हम इसे फटा फट मिक्स करकर इक्वली फैला देंगे वरना ये बीच में से मूटा और साइट से पतला रह जाएगा अब इसकी किनारी को दीरे दीरे निकाल कर बीच में डाल देंगे ताकि ये एकटम एक्वली बने हम इसे मीडियम ग्यास पर तब तक सेखेंगे तब तक ये नीचे से गोल्डन ब्राउन ना हो जाएगा अब हम इसको परलट देंगे और हम इसे तब तक सेखेंगे जब तक ये नीचे से गोल्डन ब्राउन ना हो जाएगा अब ये ओमलेट बिल्कुल रेडी हो चुका है अब हमें से कट करके हमारी टोस्टेट पर लगा देंगे अब हम इस पर थोड़ा सा लगाएंगे सिराचा मियो सॉस थोड़ा सा कटाओवा टमाटर, कटाओवा प्यास, कटाओवा हरा धनिया अब हम इस पर सिराचा मियो सॉस वाली स्लाइस को प्लेस कर देंगे अब हम इसे कट करेंगे अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगाओ तो इसे लाइक शेयर देंगे अढस्काइब यूड़ ओर।